हरे कृष्णा, हरे कृष्णा। Sidhi baat Prabhuji ke Saath में आप सभी का बहुत बहुत अ, स्वागत है। दर्शकों, आज का जो एपिसोड है वो बड़ा विशेष है, क्योंकि आज Sidhi baat Prabhuji ke Saath का डेढ़ सौवां अर्थात एक सौ पचासवां एपिसोड है। तो इसके लिए हम प्रभु जी को अपने सहृदय धन्यवाद देना चाहते हैं कि वह अपनी इतनी व्यस्त दिनचर्या से आते हैं और हमें समय देते हैं। और आज का जो विषय है वो भी बड़ा रोचक है। ऐसा कहते हैं, तरस गया किसी के गले लगाने के लिए, तरस गया किसी के गले लगाने के लिए, और आज हर कोई लिपट कर रो रहा है। तो जी हाँ, मृत्यु ही एक ऐसी चीज होती है जो उसकी अपनी एक कहानी होती है। हर व्यक्ति जानता है फिर भी समझता नहीं है। यही एक बार ऐसा हुआ जब युधिष्ठिर महाराज से यक्ष ने प्रश्न किया। यक्ष ने पूछा कि इस संसार की सबसे अद्भुत या आश्चर्य करने वाली बात कौन सी है? तो युधिष्ठिर महाराज कहते हैं मृत्यु। तो वो पूछते हैं ऐसा क्यों? तो युधिष्ठिर महाराज कहते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि हर व्यक्ति को पता होता है कि उसकी मृत्यु आने वाली है, लेकिन फिर भी वह इस प्रकार से कार्य करता है जैसे वह उस चीज से अनजान हो। और आज हम इसी विषय पर बड़ी गहराई से चर्चा करने जा रहे हैं प्रभु जी के साथ। तो आज का विषय है कि मनुष्य अपनी मृत्यु के स्थान पर कैसे पहुंच जाता है। तो आज जो दर्शक हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं संक्षिप्त में प्रभु जी के बारे में बता दूं, बाकी सभी लोग जानते हैं। हिज ग्रेस सनातन धर्म प्रभु जी NIT से पास आउट हैं, एज ए प्रोफेशनल, प्रोफेशन वो इंजीनियर हैं। और इसके बाद प्रभु जी ने Tata Motors में एज ए मैनेजर की तरह जॉब किया और फिर उन्होंने ISKCON पुणे में स-, अपने जीवन को पूर्ण रूप से भगवान के लिए समर्पित किया और आज वह एक spiritual mentor, काउंसलर की तरह कार्य कर रहे हैं। हजारों नहीं लाखों लोगों को मार्गदर्शन कर रहे हैं और Hare Krsna TV के माध्यम से भी वह बहुत ही अच्छे तरीके से लोगों को आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने में सहायता कर रहे हैं। तो आइए हम आमंत्रित करते हैं हिज ग्रेस सनातन धर्म प्रभु जी। हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा। हरे कृष्णा, धन्यवाद प्रणाम।
प्रभु जी, आज का जो सत्र है बड़ा विशेष है और हम आपको अपने हृदय की गहराइयों से धन्यवाद देना चाहते हैं कि आपकी इतनी मूल्यवान दिनचर्या से, इतनी व्यस्त दिनचर्या के बावजूद आप हर गुरुवार को हमें समय देते हैं। और आज Hare Krsna TV की Sidhi baat Prabhuji ke Saath का डेढ़ सौवां एपिसोड है।
हरे कृष्णा।
आज आपके चेहरे को देखकर भी ऐसा लग रहा है जैसे आप बहुत थके हुए हैं प्रभु जी।
<laughs> एक्चुअली मायापुर यात्रा गए थे हम हमारे कांग्रेगेशन के साथ एंड आज दोपहर को ही लौटे हैं। So it was a very blissful यात्रा, बहुत आनंद आया। लेकिन यस, तो यात्रा का इफेक्ट एक रहता है, तो इस तरीके से that's the reason. But anyways one fiftieth episode है, डेढ़ सौ episode, so I am very very excited. बहुत ही अत्यंत कृतज्ञता महसूस कर रहा हूँ अपने आप को कि इतना अच्छे रूप से मुझे सेवा करने का जो है अवसर मिला। I got an opportunity to serve so wonderfully, बहुत अच्छा लग रहा है। Thank you so much. मैं इस अवसर को जो है, इस अवसर का थोड़ा लाभ उठाते हुए जितने भी मेरे गुरुजन हैं उनको, उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझे प्रशिक्षित किया। श्रील प्रभुपाद जी, मेरे गुरु महाराज, जिन्होंने थोड़ा बहुत, जिनसे थोड़ा बहुत ज्ञान मैं प्राप्त कर पाया, उन्होंने तो प्रचुर ज्ञान बांटा है और उसका अंश मात्र मैं यहाँ पे प्रस्तुति करने का प्रयास करता हूँ। और आप जैसे होस्ट्स जिन्होंने बहुत ही बढ़िया प्रस्तुति की, प्रश्नोत्तर की श्रृंखला की, जिसकी वजह से हम लोग जितना हो सके ये ज्ञान सब तक पहुंचा, सभी लोगों तक पहुंचा पाते हैं। और last but not the least, आप सभी ऑडियंस को बहुत बहुत धन्यवाद, मेरी भरपूर कृतज्ञता, क्योंकि आप सभी लोग हमारे शो देखते हैं, प्रश्न करते हैं, कमेंट करते हैं, जिसकी वजह से हमें और प्रेरणा मिलती है सेवा करने के लिए। So thank you everybody. Hare Krishna.
जी प्रभु जी, Hare Krishna TV, Hare Krishna TV के सभी दर्शकों की तरफ से भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आभार कि आप लगातार सभी का मार्गदर्शन कर रहे हैं उसके लिए। और आज इतनी एक ऊंचाई हमने छू ली है कि डेढ़ सौ एपिसोड पे हम आए, और हम ये भी आशा करेंगे आगे भी इसी प्रकार से आप हमें मार्गदर्शित करते रहें।
बिल्कुल प्रयास करेंगे।
जी, तो क्या इस कड़ी को आगे बढ़ाया जाए प्रभु जी?
बिल्कुल बिल्कुल आगे बढ़ाते हैं।
जी, तो प्रभु जी जैसे यह बताया है कि व्यक्ति, जो आज का हमारा टॉपिक है कि व्यक्ति अपनी मृत्यु के स्थान पर कैसे पहुंच जाता है, तो मेरा पहला प्रश्न है, ये मृत्यु जो है एक अद्भुत तरीके का कार्य है। जैसे युधिष्ठिर महाराज को मैंने एक एग्जाम्पल देके कहा कि ये एक, एक अद्भुत बात है जो हर व्यक्ति को पता होती है लेकिन व्यक्ति जान नहीं पाता है। तो ये मृत्यु का रहस्य क्या है?
हरी हरी, mrityu ka rahasy क्या है, यही चीज नचिकेतास भी जानना चाहते थे। आपको जानते हैं नचिकेतास की कहानी? यस। सो नचिकेतास बोल के एक, नचिकेत बोल के एक लड़का था और उनके पिताजी जो है एक बड़ा यज्ञ कर रहे थे और ये वो यज्ञ के बाद जो है वो तरह तरह के दान कर रहे थे। तो क्या हुआ एक बार कि कुछ ब्राह्मणों को वे जो है गाय दान कर, दान कर रहे थे, लेकिन ऐसी गाय दान कर रहे थे जो दूध देती नहीं है, तो ऐसे न दूध देने वाले गायों को दान कर रहे थे। तो जैसे नचिकेत ने थोड़ा डाउट पूछा कि पिताजी, पिताजी आप तो है बिना दूध देने वाले गाय को दान कर रहे हैं, यू आर डूइंग दिस, तो क्या आप मुझे भी बूढ़ा हो जाऊंगा, बड़ा हो जाऊंगा, मुझे दान कर देंगे? पिताजी ने बोला जी चुप बैठ, मैं तुम्हें यमराज को दान कर दूंगा, ऐसे करके बोला। लेकिन वो तो यज्ञ चल रहा था और जो भी वचन होते हैं उसको पालन करना पड़ता है। तो लाइन में जो है ब्राह्मणों के साथ यम किंकर भी आके खड़े हो गए, तो यम किंकर भी आके खड़े हो गए वहां पे, और फिर जो है वन टू थ्री फोर आगे बढ़ते गए, लास्ट में यम किंकर। और पिताजी सोचे इनको तो इनविटेशन भेजा नहीं मैंने, ये लोग कैसे आ गए? बोला आपने जो है प्रॉमिस किया है, आपने जो है प्रतिज्ञा ली है कि आप अपने पुत्र को हमें दान करेंगे, तो हम पुत्र को लेने आए। तो बहुत ही शोक विलाप प्रकट करते हुए जो है विवशता के पूर्वक नचिकेत के पिता को नचिकेत को यम किंकरों के पास सौंपना पड़ा। तो यम किंकर जो है नचिकेत को लेके चले गए। वो जब चले गए नचिकेत को देख के, तो नचिकेत को जो है चित्रगुप्त के सभा में, क्योंकि लोगों को पता नहीं था इसके साथ करना क्या है, क्योंकि ये स्पेशल केस था, अभी तक एक तरीके से उसका कर्म पूर्ण नहीं हो, हो चुका था, लेकिन एक, एक तरीके से अकाल मृत्यु भी हो गई। यम किंकर यमलोक जाना मतलब मृत्यु आ गई है आपको, तो इसका करना क्या है, इसके कर्मिक अकाउंट, क्योंकि बच्चों का कर्म भी नहीं होता, तो कंफ्यूज थे। तो और यमराज जो थे वो किसी छुट्टी पे गए हुए थे, I don't know what kind of leave it was, casual leave, privilege leave, family trip, यात्रा, I don't know, जिसमें हम मायापुर यात्रा गए थे, शायद यमराज भी थोड़ा यात्रा के लिए गए थे, आ, नहीं पता, लेकिन वो वहां पे उपस्थित नहीं थे। तो तीन दिन तक जो है आ, नचिकेत को उधर ही खड़ा रहना पड़ा। और तीन दिन उपरांत जो है यमराज आए, और जैसे ही यमराज आए, उन्होंने देखिए यमराज कैसे महान व्यक्ति है, तुरंत आके नचिकेत से क्षमा याचना की कि हे आत्मा, मेरी वजह से आपको बहुत कष्ट उठाना पड़ा, मैंने आपको तीन दिन तक यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में रखा, यस सॉरी, क्षमा कर दीजिए, इसी इसी के बदले मैं आपको तीन वरदान दे सकता हूँ, यस तो मैं तीन वरदान दूंगा आपको, आप जो मांगना है मांग लीजिए। तो पहली चीज वो बताते हैं कि <laughs> पहला वरदान है कि मुझे फिर से जो है मेरा भौतिक शरीर, प्राकृतिक शरीर दे दीजिए और मुझे जो है अपने पिताजी का संग में वापस भेज दीजिए। यमराज बोले ये तो करने वाला हूँ। दूसरा दूसरा वो मांगते हैं कि मुझे जो है आ, मेरे पिताजी मुझ पे थोड़ा क्रोधित हो गए थे, हाँ भावनाओं में थोड़ा क्रोधित हो गए थे, तो क्रोधित पिताजी को भी शांत कर दीजिए और ये पूरा जो कांड हुआ ना उसको बुला दीजिए उनको। यम यमराज बोले ठीक है तथास्तु, ये भी हो जाएगा। तीसरा मांगो, तो तीसरी चीज वो मांगते हैं जो जिस प्रकार से आपने प्रश्न किया कि मृत्यु क्या है, जीवन के परे चीजें क्या है, जीवन का लक्ष्य क्या है, ये सारी चीज आप मुझे कृपा करके बताइए।
तो यमराज बोले देखो बेटा, ये तीसरा वरदान तो मैं नहीं दे सकता, पहले दो दे दिए, तीसरा कुछ और मांग लो। नचिकेत बोला मुझे यही चाहिए, मुझे जानना है ये क्या है। अम, यमराज बोले देखो बड़े बड़े देवतागण, बड़े बड़े जो है इंद्र तक, कभी कभी इंद्रदेव, चंद्रदेव, वरुण देव, वायुदेव, इतने बड़े बड़े देवतागण भी इस सत्य से वंचित रह जाते हैं। बड़े बड़े राजा महाराजा इस सच सच को जान नहीं पाते। बहुत सारे ऋषि मुनिगण भी इस, इस सत्य से वंचित रह जाते हैं। तो ये बहुत गूढ़ रहस्य बेटा, बेटा इसके बदले मैं तुम्हें संपूर्ण पृथ्वी का राजा बना सकता हूँ। तुम पृथ्वी का राज स्वीकार कर लो और पृथ्वी को जाके भोगो, लेकिन मुझे इस प्रश्न का उत्तर मत मांगो। तो नचिकेत जो है पूरी तरह दृढ़ दृढ़ता से पूछते, नहीं मुझे इसी का उत्तर चाहिए, यही मेरा तीसरा वरदान रहेगा, राइट। तो यमराज जो है नचिकेत की जो जिज्ञासा करने की तीव्र इच्छा है, तीव्रता थी उसमें, उसको देख के थोड़े मेल्ट हो जाते हैं, यस, पिघल जाते हैं। और फिर उसको जो है, जो रहस्य बड़े बड़े देव मुनि ऋषि इत्यादि नहीं जानते, वो रहस्य बताते हैं कि मृत्यु क्या है। यस, मृत्यु। तो सीधी सरल भाषा में जो है मृत्यु हम बताते हैं कि जिस तरीके से आ, व्यक्ति पुराने कपड़े वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि। कपड़े पुराने हो जाते, फटे हो जाते, तो व्यक्ति जो है पुराने फटे कपड़े साइड में डाल करके नए कपड़े स्वीकारता है। उसी प्रकार से ये शरीर जो है, स्थूल शरीर, ये एक आत्मा के लिए वस्त्र के समान है। तो आत्मा भी जो है पुराने वस्त्र, यानी कि पुराने और इनवैलिड, ओल्ड एंड इनवैलिड, जिस शरीर का कोई काम नहीं रह जाता, वो शरीर को त्याग करके एक नया शरीर स्वीकारती है। तो वो शरीर के त्याग करने की प्रक्रिया जो है इसको मृत्यु कहते हैं, और शरीर को स्वीकारने की जो प्रक्रिया है उसको जन्म कहते हैं।
जी प्रभु जी, आप आपने बहुत अच्छे तरीके से बताया कि जिस प्रकार से आत्मा जिसे अपने शरीर को मतलब सॉरी जो एक व्यक्ति अपने कपड़ों को त्यागता है वैसे ही आत्मा शरीर को त्यागती है।
यस,
तो प्रभु जी, निद्रा और मृत्यु में क्या अंतर होगा?
<laughs> वेरी नाइस। देखिए हम लोग अ, शास्त्र के अनुसार चार states, we live in four states. Yes, चार स्तर है हमारे अ, स्थिति के, आत्मा की स्थिति के इस भौतिक संसार में। पहली स्थिति है जागृति। जागृति, मैं तो जागृत हूँ, अभी तक थका हूँ लेकिन जागृत हूँ। आप भी जागृत हैं इसलिए प्रश्न कर पा रहे हैं, मैं उत्तर दे रहा हूँ इसलिए जागृत हूँ। होपफुली हमारे ऑडियंस भी जागृत है। जागृत है तो जरा हरि बोल बोलिए प्लीज। हम देखना चाहते हैं कि कितने लोग जागृत अवस्था में जो है ये सीधी बात शो देख रहे हैं। प्लीज सेंड मी हरि बोल्स।
जागृत ऑडियंस है क्या? कहाँ पे है जागृत ऑडियंस?
जी हाँ।
जागृति, अच्छा ठीक है, आ गए, थोड़े थोड़े करके जागृत होने सब लोग।
<laughs>
प्रश्न ने सबको जागृत कर दिया। तो यह है जागृत अवस्था, कॉन्शियस स्टेट ऑफ लिविंग, ठीक है, है अपने मित्र लोग। फिर दूसरी अवस्था होती है स्वप्न की अवस्था। स्वप्न, हम जब वी गो टू स्लीप, जैसे ही हम सोते हैं, personally I remember a week back, एक हफ्ते पहले आई रिकलेक्टेड 4 ड्रीम्स। कैसे शुरू हुए, कैसे, that's what dreams, you just come in. Yes, आप जस्ट एक स्थिति में होते हो, आप वहां कैसे आए और, अ, अ, कहाँ जा रहे हो नहीं पता लगता। एक ड्रीम खत्म होता है, फिर दूसरी मूवी स्टार्ट होती है, कहाँ से स्टार्ट होती है, कैसे हम लोग उस परिस्थिति में पहुंचे, नहीं तो वो the dreaming, state of dreaming, जहाँ पे हम स्वप्न देखते हैं वो स्वप्न का स्तर होता है। ये दूसरा स्तर स्वप्न। तो निद्रा यानी कि मोस्टली ये स्वप्न स्तर पर जाती है। तो यहाँ पे हमारी अपूर्ण इच्छाएं व्यक्त होती हैं, यहाँ पे हमारे संपूर्ण दिनचर्या के सबसे, अ, मुख्य जो दिलचस्प किस्से हैं वे उत्पन्न होते हैं, और कुछ लिंक्स, यस, कुछ कड़ियां हम जोड़ सकते हैं हमारे पूर्व जन्मों से, something from the past life. क्योंकि जब तक हमने कुछ, अ, हमारे इंद्रियों द्वारा अनुभव नहीं किया है, मन उसको उत्पत्ति नहीं कर सकता। परम पूज्य भक्ति तीर्थ स्वामी महाराज के स्पिरिचुअल वॉरियर बुक में मैंने ये पढ़ा था। यस, सो डेफिनेटली हमने उस परिस्थिति को कभी ना कभी अनुभव किया है और उसी के कारण जो है, वो अनुभूति के कारण जो है, हम उसके चित्र, मानचित्र बना पा रहे हैं। सो उसको स्वप्न कहते हैं। और तीसरी स्थिति होती है सुषुप्ति। It's a state of deep slumber, यानी कि, अ, अधिकतर व्यक्ति संपूर्ण तमोगुण को छू चुका है। एग्जाम्पल coma. व्यक्ति समटाइम डॉक्टर्स बताते हैं, ओ ये पेशेंट जो है अभी coma में जा चुका है, वो जो आप बोल रहे हैं उसको सुन सकते हैं, आप छू रहे हैं उसको महसूस कर सकते हैं, लेकिन वो आपको कुछ बोलेंगे नहीं। फिर परिवार वाले रोने लगते हैं, क्योंकि बहुत कम बार जो है coma से व्यक्ति वापस आता है, क्योंकि वो बहुत ही it's very very close to death, very close to it, क्योंकि मतलब आत्मा जस्ट, अ, जीने और मरने के बॉर्डर पे है, खड़ी है, यस, और कभी भी इधर उधर आसानी से जा सकती है, राइट। तो ये है स्थिति जिसको हम बोलते हैं सुषुप्ति, यस। तो ज्यादा करके मैंने अपने शिक्षा गुरु से चर्चा की इसके बारे में, तो जागृति यानी कि सत्वगुण, जो सत्वगुणी अवस्था में है जागृति। सोते हैं तो अलग-अलग ख्याल आते हैं, तो ये राजसिक होता है, रजोगुणी। और तमोगुणी यानी कि व्यक्ति बिल्कुल इज लाइक अ वेजिटेबल, ये बिल्कुल एक वृक्ष की तरह, वृक्ष भी बहुत कुछ चीजें अनुभूति करता है लेकिन वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता, यस, आदान प्रदान नहीं कर पाता। तो दैट्स वाई, इसीलिए, अ, इसको सुषुप्ति कहा गया है, स्लम्बर।
Deep sleep which is equal to death, almost death, लेकिन डेथ नहीं। तो इस स्लीप को, इस निद्रा को जो है कभी कभी शास्त्रों में मृत्यु के समान तुलना की गई है, क्योंकि ज्यादातर प्रमाण में जो है इससे व्यक्ति मृत हो सकता है, मृत्यु प्राप्त कर सकता है। और आखिरी फोर्थ स्टेट क्या है, चौथी स्टेट क्या है बोलेंगे तो चौथी स्तर को जो है तुर्य, यानी कि द फोर्थ वन, इसको बोलते हैं समाधि, जहां पे व्यक्ति की चेतना संपूर्ण कृष्ण भावनामृत हो चुकी है। सो व्यक्ति संपूर्ण श्री कृष्ण भावनामृत की चेतना में अपना जीवन व्यतीत करता है। He lives on that platform. So वो है समाधि प्राप्त कर लेना। बहुत बार लोगों को भी लगता है समाधि, उन्होंने महाराज ने समाधि प्राप्त कर ली मतलब वो हरे कृष्ण हरि बोल हो गए। नहीं, complete absorption in Krishna consciousness 24 hours, चौबीसों घंटे भगवान श्री कृष्ण के चिंतन में मग्न रहना, इसको जो है तुर्य या समाधि कहते हैं। और ये स्तर हम सब प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं, to be 24 hours Krishna conscious. तो ये चार स्तर हुए जिसपे हम जागृत होते हैं। तो धीरे धीरे करके जागृति कम हो जाती है, स्वप्न कम हो जाते हैं, सुषुप्ति का अगला वाला स्तर जो होता है वो मृत्यु होता है। सो आई होप आप क्लैरिफाई कर रहे हैं, क्योंकि एक तरीके से ये अनुभूति होने के लिए व्यक्ति को एक स्थूल शरीर में होना आवश्यक है। यस, आत्मा जब मृत्यु के बाद शरीर से निकलती है तो सूक्ष्म शरीर द्वारा ही निकलती है।
जी।
यस, सूक्ष्म सूक्ष्म शरीर द्वारा ही वो निकल जाती है। भगवत गीता दस फिफ्टीन पॉइंट एट जहां पे बताया गया है भगवान श्री कृष्ण द्वारा कि शरीरम यद अवाप्नोति, तो शरीर, स्थूल शरीर से सूक्ष्म शरीर और आत्मा निकल जाती है, राइट। और अभी आत्मा को अगर ये चार स्टेट अनुभूति करनी है तो एक स्थूल शरीर होना आवश्यक है।
जी।
और फिर भी अगर व्यक्ति को ये तुरिया, खास करके ये तुरिया स्तर अनुभूति करने तो मनुष्य शरीर ही व्यक्ति को चाहिए। बिना मनुष्य शरीर के व्यक्ति तुरिया नहीं अनुभव कर सकता। I hope that clarifies.
जी, बिल्कुल प्रभु जी। प्रभु जी, जैसे आपने एक एग्जाम्पल दिया था कि जिस प्रकार से कपड़े पुराने हो जाते हैं, फट जाते हैं, तो उसे पह-, अ, फेंक कर व्यक्ति नए कपड़े धारण करता है। उसी प्रकार से आत्मा भी पुराने शरीर को त्याग कर नया शरीर को धारण करती है।
Yes.
लेकिन कई परिस्थितियों में हम देखते हैं जहाँ कपड़े नए हैं, फिर भी व्यक्ति पहन उन्हें छोड़कर अर्थात नए कपड़े पहनता है। मैं अकाल मृत्यु के विषय में जानना चाहता हूँ कि क्या हमारी मृत्यु की डेट, समय, परिस्थितियां फिक्स होती हैं या वो भी चेंज होती हैं? क्योंकि अकाल मृत्यु अर्थात आजकल हम देखते हैं कोई 20 साल का बच्चा है, कोई हाल ही में हम सुनते हैं इतने सारे बच्चे सुसाइड कर लेते हैं, एजुकेशन का इफेक्ट है या फिर किसी और तरह के प्रेशर के कारण या फिर किसी एक्सीडेंट में उनकी मृत्यु हो जाती है।
हाँ।
तो इस परिस्थिति में भी आत्मा शरीर को त्याग देती है। तो क्या ये फिक्स होता है व्यक्ति के मृत्यु का टाइम, या फिर हम ये कह सकते हैं कि ये कुछ और है?
ओके, प्रश्न सही है। भगवत गीता में बोला गया है, जातस्य हि ध्रुवम मृत्युर् ध्रुवम जन्म मृतस्य च तस्मात् अपरिहार्यर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति जिस प्रकार से हर एक प्रोडक्ट, मैं मैन्युफैक्चरिंग में था, एक प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग डेट होता है और उस प्रोडक्ट का नीचे ही, मैन्युफैक्चरिंग डेट के नीचे ही जो है एक्सपायरी डेट लिखी जाती है, राइट? और ब्रह्मलिपि के अनुसार भी ये बहुत निर्धारित किया जाता है वेरी स्पष्ट रूप से कितने श्वास, श्वास जो बोलते हैं ना, ब्रेथ्स, पूर्वक, रेचक, कुंभक, ये कितने एक व्यक्ति अपने जीवन काल में लेने वाला है, ये भी निर्धारित है, राइट?
जी।
तो ये सब चीजों से बहुत ही स्पष्ट हो जाता है कि व्यक्ति का मरने का समय, परिस्थिति और इवन द प्लेस, जिस प्रकार से व्यक्ति का जन्म, जन्म उसका क-, कौन माता-पिता होंगे या और किस परिस्थितियों में वो उसका जन्म होगा, ये सारी चीजें जो है निर्धारित होती हैं। उसी प्रकार से मृत्यु के भी सारे पैरामीटर्स, यही सब पैरामीटर्स भी बिल्कुल निर्धारित होते हैं। यस, क्योंकि ये भागवतम में भी एक श्लोक आता है, दिस इज three point thirty, uh, thirty one point one. Yes, ये कहता है कि कर्मणा दैव नेत्रेत नेत्रेण जंतुर्देहोपपत्तये स्त्रिया प्रविष्ट उदरम पुंसो रेतक कणाशय। जैसे ही पुरुष बीज के द्वारा अपने पत्नी को गर्भधारण, पत्नी का गर्भधारण करता है, यस, बीज आरोपण करता है, उसी समय से जो है फ्रॉम वूम्ब टू टूम्ब, श्मशान सत, सब कुछ दैव नेत्रेण यानी कि हायर ऑर्केस्ट्रेशन, बड़ी योजना द्वारा हो रहा है। दैट्स हैपनिंग लाइक दैट। तो इस तरीके से ये आयोजन है, संपूर्ण प्रकृति का आयोजन है। तो यस, देश, काल, परिस्थिति, व्यक्ति विशेष जो भी उसमें, अ, भाग लेने वाले सहभागी होते हैं, ये सारी चीजें निर्धारित होती है। अभी देखते हैं अकाल मृत्यु के बारे में। कुछ लोग समझते हैं कि एक्सीडेंट से एक अकाल मृत्यु है, या फिर कोई, अ, बहुत ही यंग एज में, हम्म, अ, बहुत ही कम उम्र में गुजर गया है, वो भी अकाल मृत्यु नहीं। वो सारी चीजें तय होती है। यस, दुर्घटना है, ये भी प्रकृति के नियम अनुसार तय है, और व्यक्ति कोई बहुत ही कम आयु में गुजर गया, उसको हम लोग अल्पायु कहते हैं। Somebody, uh, leaves at a very young age, अल्पायु कहते हैं। जो मिडिल एज में यानी अराउंड 35 टू 40 टू 50, 40 टू 55 इस उम्र में गुजरता है, उसको मध्यायु कहते हैं। और somebody really lives a long life, 80 to 100, उसको चिरायु कहते हैं। यस, अल्पायु, मध्यायु, चिरायु। तो कर्मानुसार व्यक्ति अल्पायु, मध्यायु या चिरायु बन सकता है। The person can be like that, right? तो उस प्रकार से वो हो जाता है। तो हमें ये बिल्कुल समझना चाहिए कि जैसे ही व्यक्ति जन्म लेता है और तो मरना भी उसका निश्चित है, सुनिश्चित है, सारी चीजें सुनिश्चित है। एक अकाल मृत्यु, जो आपने ये टॉपिक छेड़ा तो मैं बताना चाहता हूँ इसके बारे में। अकाल मृत्यु वो होती है जब व्यक्ति, जो व्यक्ति जो है वो अपने स्थूल शरीर को अपने निर्धारित समय से पहले त्याग देता है, उसको अकाल मृत्यु कहते हैं। एंड इसको मॉडर्न डे टर्मिनोलॉजी में सुसाइड या आत्महत्या कहते हैं। आत्महत्या, जब व्यक्ति अपने आप को इस स्थूल शरीर से अलग कर देता है, इस शरीर से मुझे नहीं रहना है, मुझे बहुत कष्ट हो रहा है, सो मृत्यु मैं पसंद करता हूँ। मृत्यु में कष्ट होगा लेकिन उससे ज्यादा पीड़ा और कष्ट मुझे अभी हो रही है, तो बेटर लेट मी डाई। सो ये सोच करके व्यक्ति जो है ही ट्राइज टू डाई, तो वो होता है। सो हमें एक चीज समझनी चाहिए कि सुसाइड, आत्महत्या जब करते हैं, ये अकाल मृत्यु है प्रॉपरली। या
जी। तो जब कोई व्यक्ति अकाल मृत्यु करता है, तो जैसा आज हमारा टॉपिक है, वो व्यक्ति उस स्थान, जैसे हम बोलते हैं मृत्यु के स्थान पर व्यक्ति पहुंच जाता है अपने आप ही मनुष्य, तो क्या अकाल मृत्यु के समय भी ऐसा ही होता है कि व्यक्ति खुद मृत्यु उन्हें अट्रैक्ट करती है? क्योंकि अगर एक जनरल केस में अगर हम बात करें तो वहां तो मृत्यु उन्हें अट्रैक्ट कर रही है, उनका टाइम प्लेस सब कुछ है, लेकिन अकाल मृत्यु का अगर जब केस आता है तो ये सडनली हो रहा है और उसका काल निर्धारित नहीं है, तो क्या स्थान भी निर्धारित नहीं है उसका?
वेल, अकाल मृत्यु की अगर बात करें, अकाल मृत्यु means are you referring to suicide? क्या आप आत्महत्या की बात कर रहे हैं?
जी।
ओके, आत्महत्या तो व्यक्ति स्वेच्छा से करता है, it's a free will.
सुसाइड।
So nature का कुछ और प्लान था, प्रकृति के नियम अनुसार उसको कुछ और प्लान था, उसको और कहीं समय तक जीना था इस शरीर में। इट इज लाइक एग्जाम्पल दिया जाता है कि अगर कोई व्यक्ति बंदी है, बंदी गृह में वो एक बंदी है, ही इज अरेस्टेड, बंदी है, तो बंदी गृह में उसको एक, एक कारावास का एक समय रहता है, ठीक है, आपको जो है पंद्रह वर्ष कारावास या फिर तीस वर्ष कारावास, तो उसको अपना पर-, पूरा कारावास का समय जो है वो पूर्ण करना होता है। और अगर कारावास का समय पूर्ण करने से पहले ही वो भाग गया वहां से, तो ये बहुत बड़ा दंडनीय अपना अपराध माना जाता है, राइट। तो उसी प्रकार से प्रकृति के नियम अनुसार भी उसको एक स्थूल शरीर में एक निर्धारित समय के लिए जीना है, जगना है। लेकिन अगर ये व्यक्ति <laughs> उससे पहले ही अपना मुंह मोड़ के जो है ही कमिट सुसाइड, तो प्रकृति, प्रकृति के नियम, नियमों के साथ खेल रहा है, is playing with it, and इसके परिणाम बहुत घातक होंगे और उसको अगले जन्म में यानी कि काफी समय तक जो है कोई स्थूल शरीर प्राप्त नहीं होगा, एंड दैट्स कॉल्ड गोस्ट्स। हमने जो है भूत प्रेत पिशाच इन सब के बारे में बहुत ही विस्तार रूप में चर्चा की। आप हमारे पहले के Sidhi baat Prabhuji ke Saath के एपिसोड्स देख सकते हैं, तो उसमें बहुत विस्तृत रूप से हमने चर्चा की है, तो यहाँ पे हम लोग उसको नहीं करेंगे। लेकिन स्थूल शरीर नहीं प्राप्त है, यानी कि आत्माएं जो हैं उनके सूक्ष्म शरीर में बंदी है, उनके ढेर सारे इच्छाएं, लेकिन वो इच्छाएं पूर्ति नहीं कर पा रहे हैं।
बहुत ही विकट परिस्थिति में फंस गए हैं वो लोग। That's called being a ghost. ये परिणाम होता है जो व्यक्ति अकाल मृत्यु को आमंत्रित करता है, यानी कि नेचर ने कोई अरेंजमेंट की थी उसके लिए, इस समय में इसको मरना है, इस, इस जगह इसको मरना है, इस प्रकार से उसकी मृत्यु होनी है, लेकिन उसने जो है वो नियम से हट करके खुद अपना ही कुछ मार्ग चुन, चयन कर लिया। ये दंडनीय अपराध है। यस।
प्रभु जी, ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति भक्ति करता है, भगवान की सेवा करता है और अगर वो भक्तों के बीच में अपने शरीर को त्यागता है तो भगवत धाम जाता है। लेकिन अगर ये प्रीवियस ही डिसाइड है कि आपकी जगह निर्धारित है, आपका स्थान निर्धारित जो है या लोग सब कुछ समय निर्धारित है, तो क्या भक्ति करने का भी उस पे इफेक्ट पड़ता है?
हम्म, मैं आपको नौ, नौवें स्कंद श्रीमद् भागवतम से एक उदाहरण देना चाहता हूँ। सूर्यवंश में एक राजकुमार था। इस राजकुमार का नाम था प्रसिद्ध। तो प्रसिद्ध राजकुमार जो है गुरुकुल की ट्रेनिंग ले रहा था। अपने उनके गुरु थे गौतम ऋषि। तो गौतम ऋषि से वो प्रशिक्षण ले रहा था और गौतम ऋषि ने जो है उन्होंने प्रसिद्ध को सेवा दी थी कि आपको जो है वीरासन में खड़े रह करके गौ माता की रक्षा करनी है गौशाला में, खास करके ये आपका सेवा है, आप इस सेवा को कीजिए, गो रक्षा कीजिए।
जी।
तो प्रसिद्ध जो है पूरे निष्ठा के साथ अपनी सेवा कर रहा था। एक दिन क्या हुआ, एक बाघ जो है वो गौशाला में घुस गया और वो गौ माता को खाने के हेतु से गौशाला में घुस गया था। तो गौशाला में घुसा और गौ माता के ऊपर आक्रमण करने ही वाला था। तो प्रसिद्ध ने क्या किया, उन्होंने, क्योंकि वो रात्रि का समय था तो उनके, उनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, तो ध्वनि भेदन करते हुए, ध्वनि भेदन बाय लिसनिंग, ध्वनि भेदन करते हुए जो है उन्होंने तलवार डामा, डाल दी, मार दी। तो तलवार से क्या हुआ, वो बाघ जो है उसको हल्के से वो तलवार लगी और वो खून से थोड़ा लथपथ हो गया, लेकिन वो बाघ वहां से भाग गया। लेकिन वो तलवार जो है गोमाता को लग करके गोमाता का गला कट गया। Yes, her she was decapitated, cut गया। और अगले दिन जब उसको पता लगा इस बात को, अगले दिन पता लगा, गुरु को पता लगा, तो गुरु बहुत असंतुष्ट थे। उन्होंने पूछा भी नहीं क्या हुआ, ही डिडंट डिमांड एक्सप्लेनेशन। तुमने गो हत्या की, ये पापी, मैंने तुम्हें गो रक्षा करने का दायित्व सौंपा था और तुमने गो हत्या कर दी, जाओ मैं तुम्हें शाप देता हूँ, तुम्हें शाप देता हूं कि तुम जो है बहुत ही एक निम्न शूद्र स्तर का जीवन जियोगे अगले लाइफ में। तो प्रसिद्ध ने गुरु का अवज्ञा नहीं किया और गुरु के शाप, शाप को उन्होंने स्वीकारा। ठीक है गुरुदेव, आप अगर मुझे दोषी ठहराते तो मैं दोषी बनने के लिए रेडी हूँ, स्वीकारता हूँ। फिर प्रसिद्ध ने क्या किया, प्रसिद्ध ने सब कुछ छोड़ करके भक्ति मार्ग किया और वो अपना भक्ति करते रहे, हमारा उनका नाम जप करते रहे, श्रवण कीर्तन करते रहे और ऐसा कहा जाता है कि जीवन के अंत में वो भगवत धाम चले गए।
अभी देखिए, गुरु के शाप के अनुसार, अभी शाप तो कितना शक्तिशाली होता है, वो उनके शाप के अनुसार जो है उनको एक बहुत ही निम्न स्तर का जीवन प्राप्त होने वाला था और उस जीवन में उनको बहुत सारी यातनाएं झेलनी पड़ी, झेलनी हो, होगी, इस प्रकार से उनका आयोजन था। ये ब्राह्मण का शाप बहुत शक्तिशाली होता है, लेकिन उन्होंने भक्ति के माध्यम से ये शाप को एक तरीके से शाप लगा ही नहीं, सीधा भगवत धाम चले गए। तो उसी प्रकार से प्रकृति के सारे नियमों के ऊपर होते हैं भगवान का नियम, क्योंकि प्रकृति किसकी प्रकृति है? मयाध्यक्षेन प्रकृति ही सूयते स चराचरम। सो प्रकृति के वास्तविक नियंत्रण करता धरता सब कुछ भगवान ही है। बहुत लोग आजकल जो है न्यू एज मूवमेंट फिलोसफी सब बताते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, इसमें वो यूनिवर्स के बारे में बात करते हैं, बिल्कुल सही बात करते हैं, लेकिन यूनिवर्स के ऊपर भी एक व्यक्ति है जो यूनिवर्स को कंट्रोल कर रहा है। यूनिवर्स क्या है? यूनिवर्स या प्रकृति जो है ये एक यंत्र है। ये एक यंत्र जो है स्वतंत्र रूप से चलता नहीं। जिस प्रकार से मेरे सामने एक लैपटॉप है, लैपटॉप क्या है? एक यंत्र है, और ये यंत्र जो है स्वतंत्र रूप से चल नहीं सकता। यंत्र को संचालन करने के लिए एक व्यक्ति की आवश्यकता पड़ती है। उसी प्रकार से प्रकृति भी एक यंत्र है और इस यंत्र को संचालन करने के लिए भगवान की आवश्यकता पड़ती है। भगवान ही इस प्रकृति का संचालन करते हैं। तो यूनिवर्स को मानते बहुत सही बात है, लेकिन यूनिवर्स के ऊपर जो यूनिवर्सल कंट्रोलर, जो नियंत्रण करता धरता है, उनको भी मानना स्वीकारना आजकल के वैज्ञानिकों को चाहिए। यस
जी। तो जी, जैसे आपने बताया इस यूनिवर्स को कंट्रोल करते हैं भगवान। तो भगवान अपने भक्तों की जो मृत्यु होती है उसे टाल देते हैं या फिर कुछ और जो उसके लिए बेस्ट होता है करते हैं।
यस।
लेकिन देखते हैं दूसरे लोगों के लिए भगवान ऐसा नहीं करते हैं, वो अपने कर्मों के अनुसार उन्हें कर्म फल मिलते हैं। तो क्या भगवान पक्षपात करते हैं?
<laughs> देखिए, एक चीज मैं बताना चाहता हूं, सामान्य व्यक्ति जो भगवान के भक्त नहीं है, भगवान उनके जीवन में हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं करते। प्रकृति के अनुसार जो भी चीजें उनके जीवन में चल रही है उसी प्रकार से चीजें चलती है, कोई हस्तक्षेप नहीं होता भगवान का, नो इंटरफेरेंस। क्योंकि वो भगवान से इंडिफरेंट है तो मैं भी इंटरफियर नहीं करूंगा। ये यथा मां प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम्। अगर आप जो है अपना काम कर रहे हैं तो मैं अपना काम करूंगा। जब तुम भगवान के नाम में, भगवान तुम्हारे काम में। जब तुम भग, जब तक तुम भगवान के नाम में, भगवान तुम्हारे काम में। जब तुम अपने काम में तो भगवान अपने धाम में। हरे कृष्णा, ये जीवन का सच है, राइट। तो उसी तरीके से जो है, जो भक्त होते हैं उसके जीवन में भगवान हस्तक्षेप करते हैं, क्योंकि भक्त जो है भगवान के प्रति समर्पित होता है। भक्त जो है होता है वो भगवान को मानता है, पूजा करता है, उनकी आराधना करता है। तो भगवान जो है, क्योंकि वो पूजा आराधना भक्ति स्वीकारते हैं उनके भक्त की, तो एक तरीके से वो ऋणी हो जाते हैं और वो ऋण के कारण जो है वो भक्त के जीवन में हस्तक्षेप करते हुए जो भक्त के लिए अनुकूल परिस्थिति है उसकी भक्ति तीव्र करने के लिए उस अनुसार उसको वो परिस्थिति प्रदान कर सकते हैं कर्मानुसार। पर भगवान ने परीक्षित महाराज जो है, जो अगर हम देखा जाए तो परीक्षित महाराज को ब्रह्मास्त्र उनके माता के घर में लग गया था। द्रौण्यस्त्र विप्लुष्टम इदम मदंगम संतान बीज कुरु पांडवानाम जहात कुक्षिम हिमात चक्रो मातुश्च में ये शरणम गताया। भागवत में बताया एक तरीके से द्रौणी द्रौणी अस्त्र, द्रौणी यानी कि अश्वत्थामा के अस्त्र के कारण विप्लुष्टम इदम मदंगम, मेरा शरीर जो है पूरी तरह नष्ट हो चुका था, इट वाज डिस्ट्रॉयड। और मैं संतान बीजम गुरु पांडवानाम, मैं एक आखिरी बीज था, आखिरी उम्मीद था कि इनकी पांडवों की, इट वाज ऑल ओवर। लेकिन तब ऐसी परिस्थिति में भी भगवान ने उनको बचा लिया। अंगुष्ठ रूप धारण करके जो है अपनी कौमोद की गदा को घुमाते घुमाते जो है अश्वत्थामा के ब्रह्मास्त्र का अंत किया और शिशु परीक्षित को पुनः एक नया जीवन दिया। भगवान की इच्छा थी। तो उनको एक तरीके से वहां वहीं पे उनका गर्भ, उत्तरा का गर्भपात होना चाहिए था, लेकिन वो हुआ नहीं। भगवान की इच्छा से ब्रह्मास्त्र भी टल गया। आगे चल करके परीक्षित महाराज वो जो है जब वो पूरी तरह अपनी जवानी में थे, यस, उनके इंद्रिय सब कुछ उनके नियंत्रण में थे, वाज वेरी एक्टिव, तब उस परिस्थिति में, उस अवसर में जो है उनको एक ब्रह्मशाप लग गया कि आपकी जो है सात दिवस के बाद मृत्यु हो जाएगी। अब परीक्षित महाराज ने क्या किया, देखो जो जिस कृष्ण ने मुझे बचाया है उसी कृष्ण की आयोजन है ये कि मैं अभी शीघ्रता उनके धाम लौट चलूं, और मेरे उनके माध्यम से जो है श्रीमद् भागवतम का आविर्भाव हुआ। तो भक्त के जीवन में देखते हैं जब जन्म भगवान बचाते हैं और मृत्यु को आगे टाल सकते हैं, या फिर भगवान जो है मृत्यु को जल्दी आमंत्रित भी कर सकते हैं। जो भी भक्त को गंभीर बनने के लिए अनुकूल परिस्थिति हो, वो भगवान हस्तक्षेप करते हुए वो निर्माण कर सकते
अगर हम भक्तों की बात ना करें, अगर भक्त अभक्तों के बारे में विषय में बात करें प्रभु जी, कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि व्यक्ति बहुत दूर है और उसकी मृत्यु जैसे पानी में से डूबने के लिए है, डूबने से होने वाली है या वो डूब जाता है व्यक्ति, तो क्या ये प्रकृति उसे अट्रैक्ट करती है और करती है तो किस प्रकार से उस स्थान पर उसे खींच कर लेके आती है? क्या इसकी प्रोसेस क्या है प्रभु जी?
हैं। <laughs>
किस प्रकार से उसका मन विचलित होता है या वो खींच के आ जाता है? क्योंकि कई बार मैंने ऐसा देखा है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें तैरना नहीं आता है, वो पानी में नहीं उतरते हैं, लेकिन समहाउ अदर वो उतरते हैं और वो डूब जाते हैं।
हो जाता है, इट्स पॉसिबल। मैंने बहुत पहले जो है ये बात बताई थी शो में, मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि हमारे इसी लेन में, स्ट्रीट में, जस्ट पीछे जहाँ पे मैं बैठा हूँ, वहाँ पे मैंने एक बार जो है एक कुतिया आई थी, कहाँ से आई पता नहीं।
जी।
वो कुतिया आई और वो अचानक से जो है उनका जो है उदर फूल गया, यानी कि वो प्रेग्नेंट थी, गर्भवती थी वो कुतिया। और गर्भवती होने के बाद कुछ ही दिनों में जो है उन्होंने छोटे-छोटे पिल्लों को, कुत्ते के पिल्लों को जन्म दिया। वो सब लोग स्तनपान करते थे, ऑलमोस्ट 6-7 थे एक साथ जन्म हो गया सबका। और जैसे वो पिल्ले थोड़े बड़े हो गए, वो माता वहां से गायब हो गई, वो दिखी नहीं। तो देखिए प्रकृति के अनुसार कितना कड़ा नियम है। वो उस जगह आई और उसी जगह पे ये 5-7 पिल्लों का जो है जन्म लिखा हुआ था, वो वहां जन्मे, और जैसे वो बड़े हुए प्रकृति के अनुसार वो कहीं और चली गई। फिर ये पिल्ले जो है कुछ और बड़े साथ में थे, थोड़े और बड़े हो गए, उसके बाद 5-6 में से 2 ही रह गए, बाकी सब लोग इधर उधर भटक, अपनी अपनी जगह भटक गए, कहाँ गए पता नहीं। और कहीं और जाके उन्होंने किसी और कुतिया को गर्भवती किया होगा, और इस तरीके से प्रकृति को आगे, आगे बढ़ाते हैं। So this is the direction of the prakriti. तो कर्म के कर्मा को प्रकृति बहुत सुंदर तरीके से एक्ट करती है। तो ये कुत्ते और कुतियास के जीवन से भी हम देख सकते हैं। उसी प्रकार से हम लोग भी, we all are also attracted to that situation. अभी किसी का दम घुट करने मरना हो तो वो लिफ्ट बंद हो सकती है। अब डरावना, सुनने में डरावना हो सकता है, it can be very fearful. Yes, किसी को जल से मर, uh, जल में डूब कर मृत्यु लिखी हुई है तो कैसे भी करके he will be attracted to that, भले वो हाइड्रोफोबिक हो या फिर एक एक्सपर्ट स्विमर हो, कैसे भी तरीके से वो जल से अट्रैक्ट होके वो पहुंच जाएगा वहां पे और मर जाएगा। Somehow it will be arranged,
ji.
right? तो इस, इस उदाहरण से हम लोग जो कुत्ते कुतिया का उदाहरण देखते हैं, ये आसान था समझना। तो उसी तरीके से जो है जटिल विषय जैसे मनुष्य कैसे अट्रैक्ट होता है वो भी हम समझ सकते हैं। उनका कोई प्लान नहीं था जाने के लिए, लेकिन सडनली अरे यहाँ चल के देखते हैं क्या है, and you explore something else. दो व्यक्तियों का मिलना, जहाँ हाल ही में एक बात हुई हमारे साथ, तो हमारे कुछ भक्त जो है एक जगह, मैं जगह का नाम नहीं बताना चाहता, जगह गए थे, they went to a city, और वहां पे दोनों मिलके मराठी में बात कर रहे थे। तो एक व्यक्ति आया और जस्ट बोला, उनके पास में आकर बोला जय महाराष्ट्र, ऐसे बोला। तो उन्होंने वो हरे कृष्णा बोला, उसने वापस हरे कृष्णा बोला।
और फिर ये हरे कृष्णा हरे कृष्णा बोलने के बाद वो पूछा अच्छा आप ISKCON मंदिर गए? और बोला हमारी माता दीक्षित भक्त है ISKCON में। अच्छा, तो फिर आप, आप क्या करते हैं? तो उन्होंने बोला कि हाँ हम इस देवता के भक्त हैं, लेकिन आप आइए सर, जुड़िए हमसे। ऐसे करके वो भक्ति मार्ग में आ गए। सो देखा किस तरीके से व्यक्ति जो है अगर किसी इस तरीके से वो आए और हमसे मिले। दीज वर माई, हमारे कम्युनिटी के डिवोटीज थे, पहले उनसे मिले और इस तरीके से हमारा मिलना हो गया। और that's how the meeting happens, correct? तो जिस प्रकार से व्यक्ति लोग भी मिलते हैं, वो संयोगवश मिले। यस, मेनी टाइम्स ऐसा हुआ है कि uh, मैं recently I was talking to one of my students, उस वो स्टूडेंट यूएस में है, तो मैं उनसे बातचीत कर रहा था, बस टॉकिंग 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 टॉकिंग, बात करते करते, sir tell me about yourself. तो उन्होंने कहा कि I was born in this place, excuse me, तो मेरा जन्म जो है इस जगह हुआ था। मैंने बोला उस जगह, उस शहर में, वेयर, कहाँ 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 पे उस शहर में? तो उन्होंने बोला दिस लोकेलिटी। बोला that locality, where in that locality? बोला ये इस जगह पे, वेयर इन दैट? मैंने बोला और डिटेल, वेयर? तो बोला इस जगह का नाम बताया, he just stays next to my building where I was born. You get the point, right? इस तरीके से <laughs> मिलना। तो बहुत बार हम एक दूसरे के आमने सामने से गुजरे हैं, लेकिन बात करने का योग जो है तब आया बहुत वर्षों बाद जब हम इस तरीके से मिले। सो, प्रकृति की जिस तरीके से मिलाते हैं, दैट इज समथिंग, उसी द्वारा, आ, उसी के द्वारा हम रियलाइज कर सकते हैं, साक्षात्कार प्राप्त कर सकते हैं कि मृत्यु से भी वैसे ही मिलाते हैं। We get attracted in some way और the other, right?
तो जी जैसे आज इतना स्पेशल एपिसोड है, तो आज हम मैं आपसे कम प्रश्न करूंगा और मैं ऑडियंस को ज्यादा मौका दूंगा प्रश्न करने का। तो ये मेरा लास्ट प्रश्न है और हमारे जो ऑडियंस है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके जो भी प्रश्न हैं वो आप भेज दीजिए, और इस, इस प्रश्न के बाद मैं आप ही के प्रश्न लेने वाला हूँ।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्रभु जी ऐसा बोला जाता है कि दो चीजें होती हैं, एक होता है आर्ट ऑफ लिविंग, जीवन जीने की कला, और एक होती है आर्ट ऑफ डाइंग, मृत्यु की कला या शरीर त्यागने की कला। तो व्यक्ति को कैसे जीवन जीना चाहिए? क्या जीवन जीने की कला उसे सीखनी चाहिए या शरीर त्यागने की कला सीखनी चाहिए?
Yes yes yes, very good. तो देखिए आपने बोला आर्ट ऑफ लिविंग, मैं उसको वो दूसरा वो बोलूंगा आर्ट ऑफ लिविंग। एक है आर्ट ऑफ लिविंग यानी कि जीने की कला, और दूसरी है आर्ट ऑफ लीविंग यानी कि शरीर छोड़ने की कला।
हम्म।
और अगर आप श्रीमद् भागवतम देखेंगे तो श्रीमद् भागवतम के पहले स्कंद के उन्नीस, उनतीस, उन, आ, उन्नीस, उन्नीसवें अध्याय, नाइनटीन चैप्टर, ये संपूर्ण श्रीमद् भागवतम की बुनियाद है, इज अ फाउंडेशन। जो परीक्षित महाराज दो प्रश्न करते हैं, कि what is the duty of a dying man and what is the duty of a man in general, यानी कि what is art of living and what is art of living, दोनों जीने की प्रक्रिया क्या है और छोड़ने की, शरीर देह त्याग करने की प्रक्रिया क्या है, ये दोनों चीजें जो है यही श्रीमद् भागवतम पढ़ाता है।
जी।
तो मुख्य तरीके से ये दो प्रश्न इसका उत्तर मिलता है। तो उसको गहराई से, गूढ़ता से समझने के लिए हम लोग श्रीमद् भागवतम की चर्चा करते हैं, नित्यम भागवत सेवया, क्योंकि ये प्रश्न कहना आसान है, लेकिन जितना हम परस्पर श्रीमद् भागवतम का पठन करेंगे, श्रवण करेंगे और इसकी चर्चा करेंगे, उतना ही हम इस प्रश्नों के गहराई में हम लोग जा पाएंगे। और एक तरीके से समाप्त किया जाए तो ये है कि life is a preparation, death is an examination. तो जीवन जो है ये एक तैयारी है जो व्यक्ति करता है, it's a preparation, and death is the final examination. तो मृत्यु जो होती है इस शरीर की अंतिम परीक्षा है। तो जिस प्रकार से एक प्रामाणिक शिष्य, यस, जैसे बहुत सारे आजकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, लोग IIT, mains, advance, NEET, yes, IIM के एमबीए में जाने के लिए कैट, जीमैट, ऐसे बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्पल एग्जाम्स है, जीआरई, टोफल, यस। तो इन सब की तैयारी लोग कैसे करते हैं? सालों साल पहले कर देते हैं, right? They prepare well in advance, और प्रत्येक दिन उनका डिसिप्लिन दिनचर्या होता है। और हम लोग जिस तरीके से, अगर कोई जाने आप क्या करने वाले हो, वो हम जो है नीट की एग्जाम या जेई की एग्जाम लिखने वाले हैं, ठीक है, आपका दिनचर्या क्या है? बोलते दिनचर्या हो, मैं जो हूँ पाँच घंटा फुटबॉल खेलता हूँ, उसके बाद कभी-कभी मन करता है स्कूल जाता हूँ, बाकी टाइम सोता रहता हूँ या वीडियो गेम खेलता रहता हूँ, और कभी-कभी एग्जाम पास करने के लिए जो है मैं थोड़ा बहुत पढ़ लेता हूँ, पढ़ा पढ़ाई नहीं हुआ तो फर्रे बनाता हूँ, चिट्स चिटिंग के लिए चिट बनाता हूँ।
हम्म,
तो इस तरीके से हमको पता लग सकता है कि ये स्टूडेंट गंभीर नहीं है, ये तो बिल्कुल नहीं निकाल सकता क्योंकि it's very competitive exam. On the other hand जब हम डिसिप्लिन देखते हैं किसी और व्यक्ति का, ओ मैं जो हूँ डिसिप्लिन्ड हूँ काफ़ी, I I try to restrict my sleep and other bodily activities to eight hours, I have cut down everything else, जितना बेयर मिनिमम रिक्रिएशन मुझे चाहिए, विहार चाहिए, उतना ही रखा है, बाकी पूरा समय मैं जो है दस बारह घंटे बैठ के पढ़ाई करता हूँ। चार घंटे केमिस्ट्री की, चार घंटे मैथमेटिक्स की, चार घंटे फिजिक्स की, इस तरीके से ये तीन सब्जेक्ट्स की मैं तैयारी करता हूँ। उसमें से एक घंटा मैं थियरी लर्निंग करता हूँ, दूसरा घंटा मैं मॉडल लेक्चर्स पढ़ता हूँ, तीसरे घंटा मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग करता हूँ, चौथे घंटा मैं मिस्टेक्स को सुधारता हूँ। ओह, ये सब, अरे बाप रे, क्या गंभीर आदमी है, it's so very serious. So एक व्यक्ति के दिनचर्या से उनकी गंभीरता कितनी है परीक्षा उत्तीर्ण होने में हमको पता लगता है। तो उसी तरीके से death is examination. बहुत लोगों को एग्जाम पता ही नहीं है कब है, बट एक, एक चीज है, ये सडन एग्जाम है। बहुत लोगों को पता नहीं है कि जीवन के अंत में एक परीक्षा होने वाली है, ये चीज पता नहीं है, नंबर वन, ये भागवत द्वारा ही पता लगती है। दूसरी चीज, ये एग्जाम सडन एग्जाम होगी, सरप्राइज टेस्ट।
बहुत बार हमारे स्कूल कॉलेजों में जो है हमें एक सरप्राइज टेस्ट मिलता था, यानी कि टीचर आ जाते थे, आज मैं आपको कुछ पढ़ाने वाली हूँ, आप सभी लोग अपने नोटबुक, टेक्स्ट बुक सब खोल के बंद करके अपने बैग में रख दीजिए and take out a blank paper, क्योंकि I am going to take a surprise test, आज सरप्राइज टेस्ट है, चलो। सो जिसने जिसने रोज पढ़ा है, रिवीजन किया है, उसके लिए तो सरप्राइज है, ये तो कुछ भी नहीं है, तो आसान है। लेकिन जिस बंदे ने कुछ भी बुक का बुक को देखा भी नहीं है, वो बुक खोला है सिर्फ बुक क्रिकेट खेलने के लिए। कुछ बच्चे बुक क्रिकेट खेलते थे ना, यस, बुक के द्वारा क्रिकेट खेलते थे। ओके, कितना हो गया, दूसरा सिक्स फोर, इस तरीके से बुक क्रिकेट खेलने के लिए बुक खोला है, उसको तो कुछ नहीं आने वाले, यस, कोई मार्क्स नहीं आने वाले, बराबर। तो death is surprise exam. तो जब सरप्राइज एग्जाम होता है, कौन उत्तीर्ण होता है उस एग्जाम में? उत्तीर्ण वो विद्यार्थी होता है जो प्रतिदिन अपनी साधना करता है, मेहनत करता है, पढ़ाई करता है। तो इसीलिए हम सब साधक को प्रतिदिन, एवरी डे, रोज जो है उस मृत्यु की तैयारी करनी है। एतन निर्विद्यमानानाम इच्छताम कुतो भयम योगिनाम नृप निर्णीतम हरेर नामानुकीर्तनम। जो मृत्यु को पास करना चाहता है उसको सतत हरि नाम लेना चाहिए, ऐसा बोला गया है। भगवान श्री कृष्ण भी सततम कीर्तम कीर्तयंतो माम बताते हैं, हमेशा कीर्तन करना चाहिए। आठवें अध्याय में फिर से बोलते हैं अनन्य चेताया सततम, अनन्य चेताया सततम, सततम हमेशा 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 चिंतन, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। तो इसलिए अगर आपको कृष्ण को याद करना है मृत्यु के समय तो सारा समय याद करना पड़ता है। तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध च, क्योंकि जिस क्षण आप भूल गए शायद मृत्यु तब हो गई तो कुछ भी हो सकता है, राइट। तो इसीलिए कृष्ण को हमेशा याद रखने की प्रक्रिया जारी रहनी चाहिए। तो अभी कृष्ण को हमेशा तो याद नहीं रख पाते हम लोग, तो क्या करें? तो इसलिए भगवत आपने प्रक्रिया बताई है तो मैं बता देता हूँ, पूछिए तो बता देता हूँ। भगवत गीता के बारहवां अध्याय में श्लोक क्रमांक नौ अगर हम पढ़ेंगे तो श्लोक क्रमांक नौ में लिखा गया है, अत चित्तम समाधातुम न शक्नोषि मयि स्थिरम अभ्यास योगेन ततो मामिच्छाप्तुम धनंजय। बताते हैं भगवान श्री कृष्ण कि जो मेरा स्मरण चौबीसों घंटे नहीं कर सकता, कोई बात नहीं, आप जो है एक निर्धारित समय साधना कीजिए और उस समय मुझे प्राप्त करने की इच्छा से जो है अपनी साधना कीजिए। मामिच्छाप्तुम धनंजय। तो ये क्या है? तो ये है मॉर्निंग प्रोग्राम। तो श्रील प्रभुपाद ने हम सबको जो है सुबह का कार्यक्रम दिया है। सुबह का कार्यक्रम यानी कि मंगला करना, स्नान सब करके मंगला के लिए आना, मंगला आरती करने के बाद जो है नाम जप करना, नाम जप के बाद श्रीमद् भागवतम, श्रीमद् भागवतम के बाद कृष्ण प्रसाद। तो ये मॉर्निंग प्रोग्राम होता है, ये प्रत्येक भक्त को करना चाहिए, ये तैयारी है। और अगर और गंभीर है तो इवनिंग प्रोग्राम भी कुछ होना चाहिए। इवनिंग प्रोग्राम यानी कि कुछ प्रचार करेंगे जैसे हम कर रहे हैं, या फिर कोई और प्रोग्राम अटेंड करेंगे, या मंदिर में ही गीता क्लास और गौर आरती ये अटेंड करेंगे, समथिंग सैंडविच होना चाहिए। और दिन के बीच में जो है जितनी हो सके आपकी, आपके पारिवारिक जिम्मेदारियां जो है वो कर सकते हैं, या फिर आपके वर्क, आपका जो कार्य है, निर्धारित कार्य, ऑक्यूपेशन, उसको कीजिए। यस, तो ये सैंडविच प्रोग्राम प्रभुपाद ने हमें दिया है, मॉर्निंग प्रोग्राम, इवनिंग प्रोग्राम। तो हम बोलेंगे प्रभु जी उतना बढ़िया मॉर्निंग प्रोग्राम तो नहीं होता, हम लोग, अ, फोर टू नाइन नहीं दे पाएंगे, ठीक है, तो आप अपने हिसाब से, आपके दिनचर्या के हिसाब के, आपके वर्क से रिलेटेड, आपके माइंड मेंटर या काउंसलर से बातचीत करके कस्टम मेड एक टेलर डिजाइन मॉर्निंग प्रोग्राम बनाइए और मॉर्निंग इवनिंग प्रोग्राम बनाइए। Make that and stick to it. और ये जब हम लोग ये इसकी तै-, साधना की तैयारी करेंगे तो कृष्ण की प्राप्त करने की, कृष्ण को प्राप्त करने की इच्छा जरूर होनी चाहिए। यस,
जी, बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। अब हम अपनी टेक्निकल टीम से रिक्वेस्ट करेंगे कि आज का पहला प्रश्न बताया जाए। ये बबीता जी का प्रश्न है, प्रभु जी अकाल मृत्यु क्यों होती है? क्या वो भी पहले ही निश्चित होती है?
हम इस प्रश्न को ले चुके हैं, अगर बबीता जी थोड़ा रिवाइंड करेंगी या शुरुआत शुरुआत में तो आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। तो एक तरीके से अकाल मृत्यु यानी कि व्यक्ति जब स्वेच्छा से अपना शरीर त्याग करता है, यस, वो अकाल मृत्यु है। वरना बाकी सारी चीजें, दुर्घटना हो या फिर बड़े व्याधि से मृत्यु होना हो, ये सारी चीजें जो है प्रकृति के नियम के अनुसार पहले ही रचित है। इसको विस्तार में जो है पहले जाके आप पढ़ सकते हैं।
बिल्कुल प्रभु जी, हम दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। सच्चिदानंद प्रसाद गुप्ता जी पूछ रहे हैं, is sometime it can happen when it is not predicted, sorry, predetermined, and what happens to the soul in this case? तो वो पूछना चाह रहे हैं, कई समय ऐसा होता है कि चीजें पहले से निर्धारित नहीं होती हैं, तो इस समय सोल का क्या रहता है? What happened to the soul in this?
देखिए, मृत्यु पहले से निर्धारित होती है, देश, काल, पर-, परिस्थिति, व्यक्ति, सब कुछ निर्धारित होती है, जैसे कि हमने चर्चा की। और जो निर्धारित नहीं होती वो आत्महत्या के जैसे होती है। देखिए, बड़े-बड़े योगी जो है वो भी स्वेच्छा से शरीर त्याग करते हैं, जैसे भीष्मदेव, उनका इच्छा मृत्यु का वरदान था। कुछ योगी लोग जो है अपने ही शरीर में अग्नि का तत्व प्रज्वलित करके अपना देह त्याग कर सकते हैं। तो ये सारी योग अनुसार जो है उनको कर्म नहीं लगते, उनको कुकर्म नहीं लगते, उल्टा उनको सद्गति होती है। लेकिन सामान्य रूप से अगर हम लोग अननेचुरली, अप्राकृतिक रूप से देह का अंत करें तो बहुत भीषण कर्म लगते हैं और उसका फलस्वरूप यही होगा कि आत्मा को दीर्घ काल तक बिना स्थूल शरीर लिए जगना पड़ेगा। That's called suicide. एक और चीज जो लोग करते हैं वह है यूथनेशिया, मर्सी किलिंग।
कुछ लोग करते हैं, वो देखते हैं कि कोई व्यक्ति बहुत पीड़ा झेल रहा है, यस, और देखते that is also one type of unnatural death, mercy killing, euthanasia. बहुत प्रताड़ित हो रहा है तो इस, इससे अच्छा इसको मार ही देते हैं। वो भी एक तरीके से this also one category of unnatural death, अकाल मृत्यु, जो हम बताना चाहते थे।
जी प्रभु जी, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उत्कर्ष जी का प्रश्न है, प्रभु जी क्या कोई व्यक्ति आध्यात्मिक अभ्यासों में अप, अपने समर्पण और अपनी भक्ति के माध्यम से पहले से ही निर्धारित अपने जीवन काल को बढ़ा सकता है?
देखिए, जीवन काल बढ़ना घटना ये <laughs> एक तरीके से जीवन काल निश्चित है, लेकिन अगर भगवान चाहे तो जीवन काल व्यक्ति का बढ़ा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल सूत गोस्वामी, उनके पिताश्री जो है रोमहर्षण सूत, उनको एक हजार वर्ष जीने की जो है वरदान मिली थी ताकि वो श्रीमद् भागवतम का प्रचार कर सके। लेकिन बलराम जी ने देखा कि रोमहर्षण सूत भले ही बहुत बड़ा विद्वान पंडित है पुराणों शास्त्रों में, लेकिन उसकी योग्यता नहीं, क्योंकि उसके हृदय में दम्भ है। इसलिए उन्होंने बलराम जी ने जो है एक कुशा घास का तिनका लेकर के उसकी हत्या कर दी। और हत्या करने के बाद सब ब्राह्मणों ने भी कहा कि इनको तो वरदान प्राप्त हुआ था एक हजार वर्षों का, लेकिन फिर बाद में विचार विमर्श करके वो दीर्घ आयु जो थी वो उनके पुत्र सूत गोस्वामी को दिया गया था, जो बिल्कुल एक सौम्य और योग्य शिष्य था, उसमें योग्यता थी भागवतम प्रस्तुति करने के लिए, राइट। तो हम इसी उदाहरण में दोनों चीज देख सकते हैं। अगर एक व्यक्ति को बहुत बड़ा दीर्घायु मिला है एक हजार वर्षों का, अगर हरि की इच्छा से, बलराम जी कौन है? साक्षात भगवान के प्रकाश अवतार है, तो जय उनकी इच्छा से जो है क्षीण हो गया, सारा आयु खत्म हो गया। और दूसरी चीज, क्योंकि उन्होंने जो है सूत गोस्वामी एक योग्य शिष्य थे, ब्रूयु स्निग्धस्य शिक्षस्य गुरो आप्य उता, तो गुरो गुह्यमप्युता, तो उनको सारे गुह्य ने गुह्य रस रहस्य जो है गुरु से प्राप्त हुए थे, उन्होंने जो है उनको दीर्घायु प्राप्त होगी प्रचार करने के लिए, और उन्होंने एक हजार वर्ष श्रीमद् भागवतम की कथा कही। यस। और एक और हम लोग श्लोक सुनते हैं श्रीमद् भागवतम के दसम स्कंद में बात आती है, आयुर्श्रिय यशो धर्म लोकान आशीष एव च हंति श्रेयांसि सर्वाणि पुंसो महद अतिक्रमः। अगर कोई घोर अपराध भी कर देता है वैष्णवों के प्रति या फिर बड़े महान ब्राह्मणों के प्रति, तब भी उसका आयु समाप्त हो जाती है।
और उसी तरीके से अगर कोई सिमिलर कोरोलरी, हम दूसरा भी उदाहरण एक ले सकते हैं, अगर किसी ने किसी साधु संतों को जो है प्रसन्न किया हो तो उनको भी जो है उनका आयु बढ़ सकता है। फॉर एग्जाम्पल भीष्म पितामह, उन्होंने जो है अपना एक तरीके से अखंड ब्रह्मचारी का व्रत धारण करके जो है अपने पिताजी को इतना संतुष्ट कर दिया था कि उनके पिताजी बहुत योग्य व्यक्ति थे, उन्होंने उनको वरदान दे दिया कि आप इच्छा मृत्यु का वरदान रख सकते हैं, राइट। और उसी तरीके से जो देवकी के घर में छह मारीची पुत्र, उनको जो है बहुत दीर्घ आयु से उनको जो है जीना था इस भौतिक जगत में, लेकिन उन्होंने प्रार्थना किया कि हम लोग जो है जल्दी मरना चाहते हैं, ठीक है, तो उनको कंस के द्वारा जल्दी मृत्यु प्राप्त होगी और उस सुतल लोक चले गए बहुत जल्दी। तो ये भी हम देखते हैं कि एक तरीके से उनका जो है शरीर में वास घट गया, पीड़ा हुई लेकिन वो घट गया क्योंकि उनको आशीर्वाद प्राप्त हुआ। तो आयु घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, वरिष्ठ, वृद्ध और योग्य ब्राह्मण वैष्णव के आशीर्वाद से। या सम एग्जाम्पल्स।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आई थिंक उत्कर्ष जी को उनका प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। Three D four real. Hare Krishna Prabhu ji, my question is not related to today's topic. Why people's mind get disturbed during Amavasya and Purnima period? Please reply. तो ये पूछना चाहते हैं कि मेरा प्रश्न जो है वो आज के टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, लेकिन उनका प्रश्न है कि व्यक्ति का जो मन है वो अमावस्या और पूर्णिमा के समय क्यों विचलित रहता है?
प्रत्येक इंद्रिय होते हैं, पर हमारे प्रत्येक इंद्रिय जो है उनके एक आधिपत्य देवता होते हैं जिनकी कृपा से वो इंद्रिय का संचालन होता है। और मन भी एक इंद्रिय है, मन षष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृतिष्ठानि कर्षति, तो मन भी एक इंद्रिय, छठा इंद्रिय बोलते हैं इसको, और उनके नियंत्रण करता है चंद्रदेव। तो चंद्र जब अपना एक्सट्रीम प्रभाव दिखाता है, यानी कि अमावस्या पूर्णिमा, तो एक तरीके से व्यक्ति मेंटल हो सकता है, मेंटल पागल। तो इसी कारण ये चीज होती है। तो इससे कैसे बचे? देखिए, हमारा ईटिंग, खाना और मन का एक बहुत गहरा कनेक्शन है। तो एकादशी का जब हम व्रत करते हैं, ऐसा बोला जाता है जो भोजन हम करते हैं उसको चेतना में परिवर्तित होने के लिए चार दिन लगते हैं। तो एकादशी का व्रत जो ठीक से करता है, उसमें अपने इंद्रियों का जो है दमन करता है, कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है, वो व्यक्ति जो है अमावस्या और पूर्णिमा में विचलित नहीं होता। Proper sense control during Ekadashi, दोनों शुक्ल या कृष्ण पक्ष की एकादशी, नियंत्रण हो तो चार पांच दिन बाद जो है उसको विचलिता, वो विचलित नहीं होता, तो ये चीज उसको प्राप्त हो जाती है।
प्रभु जी अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
तो ये जो अगला प्रश्न है वो है मनमोहन जी का। हरे कृष्णा प्रभु जी, मेरे को, अ, मेरे को मन गलिक मांगलिक दोष है। मांगलिक दोष क्या होता है और मांगलिक दोष काटने के लिए क्या करना पड़ेगा?
<laughs> इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, फिर भी हम लेंगे। मांगलिक, देखिए हर एक ग्रह जो है व्यक्ति के जीवन में वो किसी ना किसी परिस्थिति का एक नियंत्रण करता है। तो मंगल ग्रह जो होता है वो विवाह का परिस्थिति जो है उसका नियंत्रण करता है। मांगलिक मतलब आपका मंगल बहुत भारी है, यानी कि वैवाहिक जीवन में बहुत कठिनाई आएंगी, तो ये मांगलिक है। तो मांगलिक व्यक्ति किसी, अगर किसी नॉन मांगलिक से विवाह कर लेता है तो उसके जीवन में, पार्टनर के जीवन में संकट आ सकते हैं, क्योंकि उसको भी मंगल के अमंगल प्रभाव को झेलना पड़ेगा। वो एक है। तो मंगल दोष, मांगलिक दोष को घटाने के बहुत सारे सकाम कर्म क्रियाएं हैं, नंबर वन। दूसरी चीज, उसी क्रिया में एक प्रक्रिया है कि उसकी पहले किसी एक पौधे, वृक्ष के साथ विवाह किया जाता है, ताकि जो है जो भी दोष है वो वृक्ष को लग जाए और ये व्यक्ति बच जाए, और जो पार्टनर इनके आएंगे जीवन में आगे उनको ये मंगल दोष लगे नहीं। लेकिन सबसे बड़ा सॉल्यूशन है, प्रहलाद महाराज सातवें स्कंद में बताते हैं कि वो जो है कृष्ण ग्रह के प्रभाव में थे। वो कौन से ग्रह के प्रभाव में थे? कृष्ण ग्रह। तो जैसे कोई भक्ति करता है वो कृष्ण ग्रह के प्रभाव में आ जाता है, फिर ये नवग्रह जो है उनका इफेक्ट, उनकी जो है दृष्टि, कुदृष्टि उन पे डालते नहीं है व्यक्ति पे। यस।
तो जैसे कहते हैं, मैंने सुना था कि गोपियों से जब कहा जाता था कि क्या हो गया है मेरे बच्चियों को, तो कौन से भूत उन पे सवार हो गए हैं, तो पूर्णमासी कहती थी भूत नहीं ये नंद का पूत है। तो भूत के प्रभाव तो कम होता है लेकिन नंद के पूत का प्रभाव ज्यादा होता है।
हाँ, हाँ।
तो अगर कोई व्यक्ति भगवान की भक्ति करेगा तो जरूर, अ, सारे ग्रहों का प्रभाव अपने आप ही कम हो जाएगा। धन्यवाद प्रभु जी। अ, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वैभव जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी, अगर बिना दिशा के मृत्यु हो जाए, हो गई हो, हो गई तो क्या होगा? ये लाइफ खराब।
बिना दीक्षा के, दीक्षा, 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 उनका अर्थ दीक्षा था।
दीक्षा है, अच्छा, दीक्षा है।
देखिए, दीक्षा क्या है हमें जानना चाहिए। दिव्यम ज्ञानम दतो यह्यात कुर्वम पापस्य संशयम। जब आप किसी महान परम वैष्णव से, शुद्ध भक्त से आप जो है दिव्य ज्ञान स्वीकार रहे हैं और दिव्य ज्ञान स्वीकार कर रहे हैं और पापमय जीवन को बाय बाय, उसको दूर रख रहे, पापमय जीवन दूरे नहीं अवरम कर्म फलम त्यक्त्वा मनीषिणः, दूर रख रहे हैं, तो ये वास्तविक रूप में दीक्षा यही है। यस। और जब आपने किसी एक परम वैष्णव को अपने हृदय में गुरु स्वरूप स्वीकार लिया है और आप औपचार, वो दीक्षा है। प्रभुपाद जी जब, अ, 1922 उल्टा डंगा जंक्शन में भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर से मिले थे तो उन्होंने गु-, उनको अपना गुरु स्वीकार लिया था, वो है वास्तविक दीक्षा। और कुछ वर्ष बाद, 11 वर्ष बाद उनकी औपचारिक दीक्षा हुई। तो दोनों आवश्यक है। ये हृदय में गुरु को संपूर्ण गुरु की शिक्षाएं और गुरु का, अ, संग प्राप्त करना और गुरु की सेवा भाव की कामना, ये सारी चीज वास्तविक दीक्षा है। और उसी के साथ साथ जो है, जब व्यक्ति, अ, वो औपचारिक रूप से भी दीक्षित होता है पंचरात्रि की विधि से, तो ये दीक्षा विधि को संपूर्ण करती है। तो अगर कोई व्यक्ति जो है दीक्षा लेने को प्लान ही नहीं कर रहा है तो बड़ा रिस्क है, उसको पशु जीवन भी प्राप्त हो सकता है। ये शास्त्र में वर्णन है। प्लान नहीं है, क्या कर रहे हैं, दीक्षा लेने वाले हो? नहीं नहीं, मेरे को प्लान नहीं है दीक्षा लेने का। ओ, तो आपको पशु जीवन भी मिल सकता है, बहुत कठिन है। लेकिन कोई व्यक्ति गंभीरता से भक्ति प्रैक्टिस कर रहा है और वो दीक्षा लेना चाहता है, दीक्षा के लिए उसका नाम भी गया है, लेकिन उससे पहले उसकी मृत्यु हो गई, यस, क्या अभी क्या करें? तो आप एक बात समझनी चाहिए कि गुरु महाराज उनको जानते हैं आध्यात्मिक स्तर पर, भगवान भी जानते हैं कि वो कितने सिंसियर हैं, राइट। तो आपको जो है अल्टीमेटली कृष्ण भावग्राही जनार्दन है, उनको दीक्षा भी आध्यात्मिक रूप से तभी भी मिल सकती है। एक बार क्या होता है, ISKCON के गुरु थे, वो एक बहुत गंभीर भक्त एक मंदिर में, और वो गंभीर भक्त जो है बहुत वृद्धावस्था में प्राप्त कर चुके थे, महाराज जी दीक्षा देने वाले थे, लेकिन दीक्षा लेने के पहले ही वो अपने पोते को स्कूल छोड़ने गए थे और वापस आते समय उनकी रास्ते में दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई। तो बहुत भक्त लोग बहुत शोक कर रहे थे कि कितने सिंसियर भक्त थे, मतलब जो सुबह का मंगला आरती कार्यक्रम सब करके घर जाते थे, घर का भी कार्य निपटा के पोते को स्कूल छोड़ के मंदिर में आके पूरा दिन सेवा करते थे और रात को घर में जाते थे। एक तरीके से वनचारी जीवन ही वो नि-, अ, व्यतीत कर रहे थे। लेकिन और बहुत बार वो 64 माला भी करते थे इस तरीके से। महाराज ने एक ही प्रश्न किया, क्या उनके माला कंप्लीट हुए थे सुबह? यस। तो डिवोटीज ने कहा बिल्कुल, उनके माला कंप्लीट, वो कभी भी, अ, सुबह मतलब मंगला आरती के पहले माला करके आते थे। तो महाराज ने बोले definitely gone back to God, बस <laughs> we have to accept it, right. तो आप एक तरीके से समझ गए, we have to be sincere, serious without ulterior motives. हमें प्रामाणिक बनना है, गंभीर बनना है और किसी प्रकार के जो, अ, अहेतुकी बनना है भक्ति में, ये आवश्यक है।
जी।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। सिया जानकी जी, मृत्यु शाश्वत है ये पता है हमें, लेकिन फिर भी अपने प्रियजनों से बिछड़ने के भय रहता है, स्पेशली अपने बच्चों से। इस भय से बाहर कैसे आए गुरुजी? प्लीज गाइड Prabhuji. Guruji.
Hare Krishna. सो एक तरीके से भय वही होता है, भविष्य काल को लेकर के जो है, जो अनसर्टेनिटी, अस्वस्थता जो रहती है, वो जॉब के रिलेटेड हो सकती है या प-, परिजनों के रिलेटेड रह सकती है, अपने स्वास्थ्य के रिलेटेड रह सकती है। यस, तो ये सारी चीजें भय है। भय ये एक अनर्थ भी है जो इल्यूजन यानी कि मोह के कारण आता है। मोह, तो मोह दो चीजों को, अ, या फिर तीन चीजों को जो है उत्पन्न करता है। Number one, lamentation of past, यानी कि हमको, अ, पास्ट यानी कि जो भूतकाल है उससे जितने भी हमने निर्णय ली है, ओ आत्मग्लानि करते हुए व्यक्ति जो है भूतकाल में रह जाता है। या फिर भविष्य का डर, ओ वो भी मोह है। और मोह एक और चीज होता है कि ये वस्तु जो है मुझे आज अभी, अ, एंजॉयमेंट यानी कि भोग देगी, प्रदान करेगी, ये भी जो है एक प्रकार का मोह है। जस्ट वन मिनट। तो ये भी एक तरीके का मोह है, राइट। तो अभी मोह से कैसे बचे? देखिए अर्जुन भी मोहित हुआ था, वो भी जो है मोह के कारण त्रस्तग्रस्त था। तो उसका मोह निर्वा-, निवारण करने के लिए जो है, अ, भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश सुनाया, खास करके आत्म तत्व ज्ञान यानी कि भगवत गीता का दूसरा अध्याय। तो ये दूसरा अध्याय भगवत गीता का पाठ करते हुए हमें जो है इस तत्व को, आत्म तत्व को और गहराई से समझना है। जितना हम आत्म तत्व को समझेंगे हम शारीरिक चेतना से बाहर निकलेंगे। और उसी के साथ साथ आत्म तत्व को रियलाइज करने के लिए, साक्षात्कार प्राप्त करने के लिए बहुत आवश्यक है कि हम लोग भगवान का नाम जप भी करें। तो भगवान का नाम जप भी साथ ही साथ हमें करना चाहिए। हरे कृष्ण।
अगला प्रश्न, Binary theory. As you said that is fixed. So if I smoke 20 cigarette a day, drink alcohol daily, then will I still die in same predetermined date?
Very good question billionaire theory ji, आपका नाम भी रिवील कीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगा प्रश्न आपका। मुझे, मैं वेट कर रहा था कि कोई ऐसा, ऐसा प्रकार का क्वेश्चन पूछे। यस, सो आपका डेथ प्रीडेस्टिन होगा, डेफिनेटली, लेकिन आपके कुकर्म के कारण आप बहुत ही मृत्यु से भी बदतर जीवन जिएंगे। You smoke 20 cigarettes a day, you gonna have punctured lungs. You drink alcohol a day, you'll have liver cirrhosis, you can't eat practically anything. कुछ भी आप खा नहीं पाओगे। तो आप भले ही निर्धारित मृत्यु आपकी एक हुई है, लेकिन उससे पहले रोज रोज आप मरोगे। It's worse than death that you live. So पापमय जीवन ऐसे ही होता है। देखिए, मृत्यु हमें एक बार मारती है, लेकिन पापमय जीवन जो है हमें प्रति क्षण मारता है। तो ऐसा व्यक्ति प्रति क्षण मरता रहेगा, राइट? तो ऐसा जीना भी क्या जीना, हाँ बोलते हैं ना, यस,
बिल्कुल सही है प्रभु जी। <laughs> वो व्यक्ति तड़प तड़प के और अब बहुत ब- विभिन्न प्रकार की बीमारियों से ग्रसित होकर अनेक कष्ट भोगते हुए शरीर त्याग गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मेंद्र जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी, जब सब कुछ भगवान की इच्छा से होती है तो सब कुछ इच्छा,
अच्छा ही होना चाहिए, अच्छा ही होना चाहिए।
इच्छा ही होना चाहिए, अच्छा ही होना चाहिए था। What about so many bad thing we do and how many things in our control?
Yes, मैं आपका दूसरा प्रश्न पहले लेना चाहूंगा। देखिए, हम सब भी कुछ चीजों के लिए, कुछ चीजें हमारे कंट्रोल में हो सकती हैं, होती है। जिस प्रकार से मुझे कौन सा करियर चूज करना है, कौन सी कंपनी में काम करना है, मुझे कौन सा पति या पत्नी चाहिए, मुझे कौन सा घर चाहिए, कौन सा गाड़ी चाहिए, ये सारी चीजें हम डिसाइड करते हैं, यस, निर्धारित करते हैं। लेकिन कुछ चीजें जो है हमें, हम, हम डिसाइड नहीं कर सकते। जैसे कि हम कितने सुंदर दिखेंगे, हमारा फेस कट कैसे होगा, हमारे माता-पिता कौन होंगे, हम कौन से परिवार में, कौन से कुल में जन्मेंगे, हमारी बुद्धि का स्तर कितना होगा, ये सारी चीजें हम निर्धारित नहीं कर सकते। This is out of our control, right? ये सारी चीजें बियॉन्ड कंट्रोल है। तो एक तरीके से हमें पता लग रहा है कि कुछ चीजें हमारे सर्कल ऑफ कंट्रोल में आती है और कुछ चीजें, मैक्सिमम चीजें हमारे सर्कल ऑफ कंट्रोल के बाहर जाती है। तो जो चीजें सर्कल ऑफ कंट्रोल के बाहर है वो भगवान कंट्रोल करते हैं या फिर प्रकृति कंट्रोल करती है, राइट? भगवान, प्रकृति, भगवान की ही शक्ति है जो कंट्रोल करती है। और जो सर्कल ऑफ कंट्रोल है उसमें हम कुछ चीजें डिसाइड करते हैं जो बहुत छोटी चीजें होती हैं। सो जो भी भगवान करते हैं इज ऑल गुड, ही समम बोनम कहते हैं, यानी कि भगवान इज ऑल गुड, वो जो भी करते हैं अच्छे करते हैं। लेकिन बैड थिंग्स कब होते हैं? जब हम हमारी स्वेच्छा की दुरुपयोग करते हैं, राइट? सो गलती वहां हम करते हैं। तो व्यक्ति जो है पीड़ित होता है खुद के गलत निर्णय के कारण। यस, जब वो गलत निर्णय का चयन करता है, रॉन्ग डिसीजंस, तब व्यक्ति जो है दुख भोगता है। Got it, right? Yeah.
जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, निधि जी का प्रश्न है, I am very lazy person, I see all the devotees chanting and practising bhakti sincerely all the time. I wasted my time in thinking only and appreciating. What kind of death I will get? <laughs>
हाँ हाँ हाँ, एक तरीके से जो है भक्ति का एक और अंग रहता है, शृण्वन्ति गायन्ति गृह्णन्ति अभीक्ष्णशः स्मरन्ति नंदन्ति तवे हितं जना सएव पश्यन्त्यचिरेण तावकं भव प्रवाहो परमं पदाम्बुजम। तो उसमें आपने एप्रिसिएशन लिखा, वो अच्छी बात है। अगर आप भक्तों को अपने हृदयपूर्वक एप्रिशिएट करते हैं, हृदयपूर्वक, और उनको जाके बता रहे हैं कि आप बहुत सही भक्ति कर रही है, मेरे लिए भी प्रार्थना कीजिए, तो आप देखेंगे कि जल्दी जल्दी, ये भी भक्ति का अंग है। नंदंती, दूसरों को अगर आप भक्ति करते हुए देख के आनंद अनुभव कर रहे हैं तो ये भी है भक्ति। प्रभुपाद जी खास करके वहां पे लिखते हैं नंदंती मतलब आप कुछ लोगों को प्रचार करके लाए और प्रचार करके लाने के बाद उन लोगों को भक्ति करते हुए आपको आनंद आ रहा है, राइट? उन लोगों को भक्ति करते हुए आपको आनंद आ रहा है। सो दैट इज बेसिकली नंदंती। लेकिन आपका एक अप्रिसिएशन, ये अच्छा पॉइंट है आपने। हम भले ही भक्ति जीवन में आलसी है, लेकिन हम लोग प्रशंसा कर रहे हैं भक्तों की, तो आप भक्तों की कृपा की याचना कीजिए, प्लीज मुझे कृपा दीजिए, मैं भी गंभीर भक्त बनूं। और वो जो गंभीर भक्त है उनकी सेवा कीजिए। Let's not think about what will be your death, think about what will be, how can we improve from this situation, right? उन लोगों की सेवा कीजिए, उनसे शिक्षा ग्रहण कीजिए और आप भी गंभीर बनिए। जैसा संग वैसा रंग। तो आप गंभीर भक्तों का संग करके प्लीज गंभीर बनिए। Don't just remain a very silent appreciator, है ना? Be a practitioner. Okay, yes,
Thank you Prabhu. Next question, Anant amazing world, पंचांग नमस्कार, नमस सॉरी नतमस्तक में अगर किसी की मृत्यु हो जाए हो जाए तो क्या उस वंश के पांच लोग भी मृत्यु को प्राप्त होते हैं? तो वो क्या अकेले मृत्यु होती है? अच्छा, पंचक बोला जा रही है, पंचक।
okay. पंचक नक्षत्र, ठीक है, कोई भी नक्षत्र हो, क्या इस ऐसा कोई नक्षत्र है उस नक्षत्र में व्यक्ति को मृत्यु प्राप्त हो जाती है कि परिवारजन भी मृत्यु, हर कोई मरने वाला है एक तरीके से।
अच्छा।
अकाल मृत्यु व्यक्ति के कर्म अनुसार आती है, हर किसी के कर्म में अकाल मृत्यु हो तो ऐसा लिखा गया, एक ऐसा एक देखते भी है, कुछ परिवारजन होते हैं उनके जीवन में भी एक तरीके से काल सर्प दोष ऐसा लगा रहता है। पितृ पितृ लोग संतुष्ट नहीं है, जिसके कारण काल सर्प दोष है, उनके सारे परिवारजनों को दिखाया जाता है। एक पैटर्न रहता है, मैंने देखा है एक बार, बहुत बार देखा है, एक बार नहीं बहुत बार कुछ परिवारों में देखा है कि एक तरीके से पैटर्न होता है कि वो उनके लोग जो है इसी तरीके से एक रेगुलर पैटर्न में उनकी मृत्यु होती रहती है। यस, तो यस होता है ये। बट एक चीज हम जो हम बताना चाहते हैं आपको वो ये है कि अगर कृष्ण भक्ति कैले सर्व कर्म कृत होए, ये सारी चीजों से आप बच सकते हैं अगर कृष्ण भक्ति, कृष्ण भक्ति। इनफैक्ट चरणामृत, अगर हम चरणामृत ग्रहण करते हैं भगवान का, चरणामृत ग्रहण करने के बहुत सारे लाभ हैं, उनमें से एक लाभ है अकाल मृत्यु हरणम। तो ऐसे जो दोष है, काल सर्प दोष जैसे या पंचक नक्षत्र दोष, तो इन सबसे जब हम चरणामृत ग्रहण करते हैं भगवान का और भगवान के श्री चरण स्मरण करते हुए चरणामृत ग्रहण करते हैं, तो ऐसे दोषों से भी मुक्त हो सकते हैं। तो प्रतिदिन बगला भगवान की जब दर्शनार्थी करते हैं, भगवान का चरणामृत ग्रहण कीजिए, रोज मंदिर जाके भगवान की भक्ति करिए, ये दोष से हम निकल सकते हैं। यस।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सत्यम कुमार जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रभु जी, क्या कृष्ण कृष्ण की भक्तों को कष्ट होता है?
हाँ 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 ठीक है। कष्ट कब होता है? कष्ट तब होता है जब व्यक्ति आसक्त हो शरीर से, वो आसक्ति के कारण कष्ट होता है। जिस प्रकार से व्यक्ति जितना अपने गाड़ी से आसक्ति है, तो गाड़ी को स्क्रैच लग जाए या गाड़ी का शीशा टूट जाए तो उतनी ही उस व्यक्ति को कष्ट हो जाएगी। अरे मेरा कांच टूट गया, मेरा गाड़ी टूट, मेरा गाड़ी जो है उसका हेडलाइट टूट गया, बाउनट टच हो गया, स्क्रैच आ गया, खरोच आ गई, है ना। तो जितना आसक्त है उतनी ज्यादा पीड़ा होगी। तो उसी प्रकार से जितना व्यक्ति आसक्त है, उस आसक्ति के कारण जो है चालीस हजार बिच्छू डंक मारने के बराबर जो है उनको पीड़ा होती है, राइट, आसक्ति के कारण। तो उसी प्रकार से, उसी प्रकार से सेम वे हमें जानना चाहिए कि कृष्ण भक्त कृष्ण से आसक्त होते हैं। अगर कृष्ण से आसक्त है तो शरीर से तो आसक्ति है ही नहीं, और जब वो आसक्ति नहीं है तो उनको किसी प्रकार की पीड़ा भी नहीं होगी। एक तरीके से अमरूद जब देखा था हम लोग, अमरूद पेरू गुआवा, अमरूद जो होता है उसको तोड़ते हुए देखेंगे तो अगर कच्चा है अमरूद तो उसको कितना भी आप तोड़ मरोड़ करो, पेड़ की डाल नीचे आती है लेकिन अमरूद निकलता नहीं है, कष्ट होता है। लेकिन अगर अमरूद पका हुआ हो तो आसानी से जो है वो निकल जाता है। तो उसी तरीके से जो आध्यात्मिक रूप से कृष्ण भक्ति करके परिपक्व हो गया हो, उस व्यक्ति को जो है किसी भी तरीके से कष्ट होता नहीं है। हरे कृष्ण
जी, धन्यवाद प्रभु जी। अगला प्रश्न जीतेश जी का है, हरे कृष्णा प्रभु जी, क्या जन्म मृत्यु के अलावा अलावा और क्या-क्या पहले से निश्चित होता है?
हरी हरी। व्यक्ति का भोजन, धन, भार्या, परिवार, स्वजन, विद्या, सारी चीजें, ये सब चीजें निश्चित होती है। स्वास्थ्य, यस, ये सारे सुख दुख का प्रमाण, ये सारी चीजें सुनिश्चित होती है। एक तरीके से पूरा लाइफ डिजाइन होता है पहले से, लेकिन व्यक्ति हमेशा एक चॉइस होता है उसके पास कि परिस्थितियां डिजाइन तो की गई है, क्वेश्चन पेपर सेट है, लेकिन हम लोग आंसर पेपर जो है हम निर्माण कर रहे हैं। वो क्वेश्चन पेपर को कैसे सॉल्व कर रहे हैं हम लोग, ये हमारे हाथ में है। ठीक है
जी। नेक्स्ट क्वेश्चन शशांक जी का है, शशांक भागवत जी। हरे कृष्णा प्रभु जी, क्या हम अपने कर्मों की वजह से जल्दी या देरी से मरते हैं?
हम्म, ऐसा बोला भी गया है कि जो पाप कर करता है, पाप कर्म करने के कारण उसकी आयु घट सकती है। यस, और उसी तरीके से पुण्य कर्म करके आशीर्वाद प्राप्त करके आयु बढ़ाई भी जा सकती है। Yes, that's also mentioned.
Ji. Next question Shobha Das ji का प्रश्न है। हरे कृष्णा प्रभु जी प्रणाम। कोविड में डेथ क्या अनटाइमली डेथ है?
नहीं, नेक्स्ट नहीं है, वो व्याधि है ना, नहीं।
Next question Suman Yadav. Hare Krishna Prabhu ji, time of death was destined, still Markandeya Rishi conquered it, can bhakti change the course of time? पूछना चाहती हैं कि
हंड्रेड परसेंट यस, हमने इस पे चर्चा की पहले ही। यस।
जी। नेक्स्ट क्वेश्चन गंगाधर जी का, if devotee is fall down what will happen after death, hell और rebirth to the devotee's house?
Second chance, Ajamil का उदाहरण देखते हैं, भरत महाराज का उदाहरण देखते हैं, उसे समझेंगे। तो जिस स्तर से व्यक्ति का पतन हुआ है उसके अनुसार चीजें निर्धारित होती है, केस टू केस पे डिपेंड करता है। तो आप भगवत गीता का छठा अध्याय श्लोक क्रमांक चालीस, इक्यालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस ये पढ़ लीजिए। अलग अलग स्तर के अनुसार उस जिस व्यक्ति को योग भ्रष्ट बोलते हैं उस हिसाब से उसका डेस्टिनेशन है। थोड़ा होमवर्क कर लीजिए, क्योंकि पहले तो इस पीस तो भक्त को मनुष्य देह प्राप्त होना तो निश्चित है, तो और उसने अच्छी मात्रा में भक्ति की तो शुचि नाम श्रीमताम गेह, यानी कि वो जो है किसी धनी परिवार में या फिर ब्राह्मणों के परिकुल में जन्म लेगा। और तीसरा है वो आचार्यों के घर में जन्म ले सकता है। यस।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अमिता जी का प्रश्न है, हरे कृष्णा प्रणाम प्रभु जी, आपसे आपने बताया कि हमारी निर्धारित श्वासें, श्वास की संख्या पूरी होने के बाद हमारी मृत्यु हो जाती है, क्या हम अधिक श्वास लेने से जल्दी मृत्यु को प्राप्त होंगे?
<laughs> यस, इसलिए बोलते हैं have a controlled breathing, proper breathing. सही से learn how to breathe properly. देखिए, ब्रीदिंग इज अनकॉन्शियस एक्टिविटी, यानी कि ये जो है प्रकृति द्वारा ही कंट्रोल, इसको इनवॉलेंट्री एक्शन बोलते हैं। लेकिन दिन में बैठ करके थोड़ा प्राणायाम भी व्यक्ति जब करता है तो ये practices how to control breath एक तरीके से, राइट? तो इसलिए सही से सांस लेना भी सीखना चाहिए। यस, ज़्यादा ज़्यादा अगर व्यक्ति is panting and taking too much सांस, यस, उतनी ही सांसें हैं उसके जीवन में, इस शरीर में।
अगर कोई प्रभु दौड़ता है, भागता है, एक्सरसाइज करता है, उसमें भी उसकी सांस बहुत जल्दी जल्दी चलती है, तो क्या अपनी निर्धारित, अ, सांसों को कम कर रहा है?
<laughs> एक्चुअली दौड़ते कूदते खेलते हुए भी सांस लेने का एक ट्रेनिंग होता है, सिखाते हैं हाउ टू ब्रीथ। एक्सरसाइज करते समय भी, एक्सरसाइज व्यायाम करते हैं, योगा करते हैं, कैसे श्वास लेना ये भी सिखाते हैं। तो हमें प्रॉपरली सीखना चाहिए, we should learn how to breathe properly. इसी को तो प्राणायाम कहते हैं। ये ट्रेनिंग नहीं दिया जाता, व्यक्ति जस्ट पैशन के कारण व्यक्ति खेलता है डायरेक्टली। तो ट्रेनिंग प्रॉपरली ले तो सांसें कंट्रोल होंगी। यस,
नेक्स्ट क्वेश्चन, विनोद कुमार साहब, हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु मेरा क्वेश्चन ये है कि मृत्यु के टाइम जो भक्त नहीं है उसको जो दर्द होता है, और एक भक्त जब शरीर छोड़ता है उसको भी वही दर्द होता है?
हमने ये प्रश्न ऑलरेडी ले लिया है, आप पहले थोड़ा रिवाइंड करके सुन लीजिए, ठीक है?
नेक्स्ट क्वेश्चन
एक अंतिम प्रश्न करके विराम देते हैं, अगर आपकी आज्ञा हो तो।
जी, श्योर श्योर प्रभु जी। अंतिम प्रश्न, Krishna devotee, what are not fixed in our life except bhakti? I find everything is directly or indirectly linked with previous life's karma.
बहुत सही आपका एनालिसिस है। सब कुछ जो है पूर्व कर्म अनुसार निर्धारित है और जो चीज फिक्स्ड नहीं है वो है कृपा।
भक्तों की सेवा, भगवान की सेवा, हमारी साधना जो करते हैं, गुरुजनों के आशीर्वाद, वृद्धजनों के आशीर्वाद, ये सारी चीजें निर्धारित नहीं होती कर्म में। तो ये सारी चीजें जो है ये फिक्स नहीं होती और ये चीजें कर्म को बदल सकती है, परिवर्तित करने में। कर्माणि निर्दहतु किंतु च भक्ति भाजाम। सो भक्ति में वो शक्ति रहती है कर्म को परिवर्तित करने की, राइट? हरि बोल।
तो प्रभु जी आज का जैसे स्पेशल एपिसोड था, हमने बहुत सारे प्रश्न लिए, उसी के साथ मैं एक छोटा सा मैसेज आपके साइड से चाहूंगा कि Sidhi baat Prabhuji ke Saath, तो प्रभु जी का सीधा सा एक मैसेज।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, श्रील प्रभुपाद जी बताते हैं कि जीवन में तीन, भक्ति के जीवन में तीन गुण होना आवश्यक है। पहला है सिंसियरिटी, यानी कि प्रामाणिकता, यानी कि जितनी भी विकट परिस्थिति हो हम भक्ति छोड़ेंगे नहीं। दूसरा है गंभीरता, सीरियसनेस, यानी कि हम लोग इस तरीके से साधना करेंगे कि ये हमारा आखिरी टाइम है, यानी कि मृत्यु वेट कर रही है, आज ही मृत्यु होने वाली है, तो हम कैसी साधना करेंगे, वो गंभीरता है। और तीसरा है अहेतुकी, यानी कि हम लोग भक्ति करते हैं भक्ति प्राप्त करने के लिए, सेवा करते हैं सेवा प्राप्त करने के लिए, नाम जपते हैं और नाम करने के लिए, बस, और किसी हेतु से हम लोग भक्ति नहीं करते। ये तीन चीजें ध्यान में रखते हुए भक्ति करनी चाहिए। और फिर हमें जो है जन्म मृत्यु किसी चीज के बारे में कोई भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, हरि बोल।
Thank you very much Prabhu ji.
Hare Krishna, बहुत बहुत धन्यवाद।
Hare Krishna.
Thank you so much.
Hare Krishna दर्शकों, तो आपने देखा कितने अच्छे तरीके से प्रभु जी ने आज हमें बताया कि अगर कोई व्यक्ति अपनी मृत्यु की स्थिति पे कैसे पहुंचता है और क्या कारण होते हैं <clears throat> जिनको लेकर वो व्यक्ति अकाल या फिर हम बोल सकते हैं काल मृत्यु होती है। तो अगले गुरुवार प्रभु जी से सीधी बात करेंगे एक नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए हरे कृष्णा।